नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं खबर असरदार। आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। सबसे पहले बात neet की करेंगे। neet की परीक्षा और रिजल्ट को लेकर देश भर में विवाद चल रहा है। इस बीच सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में एक फैसला सुनाया है। सबसे बड़ी अदालत ने neet में छात्रों को दिए गए ग्रेस मार्क्स रद्द कर दिए हैं।
neet की परीक्षा और रिजल्ट को लेकर देश भर में विवाद चल रहा है। इस बीच सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में सुप्रीम फैसला सुनाया है। सर्वोच्च अदालत ने neet में छात्रों को दिए गए ग्रेस मार्क्स को रद्द कर दिया।
पहले ही उन्होंने खुद ही उनके काउंसिल ने एग्री किया कि जो पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों को हमने ग्रेस नंबर दिए थे उससे बच्चे डिससेटिस्फाइड है, हार्ड बर्न हो गया है और ये सही नहीं है, इसको हम रिट्रेस करते हैं। ये मुझे तीन मेजर गलतियां अभी भी दिखती हैं। पहली चीज़, एन टी ए ने जब ग्रेस नंबर दिया तो कहीं भी पब्लिक डोमेन में नहीं बताया था, ठीक है, ये राइट टू इन्फॉर्मेशन का वायलेशन। दूसरी बात, उन्हीं बच्चों को ग्रेस नंबर मिला, उन्हीं को रिट्रेस की अपॉर्चुनिटी मिल रही है जो लोग माननीय हाई कोर्ट गए, अपील की। तीसरी बात, पेपर लीक का मुद्दा अभी भी ऑन है और आज माननीय सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला है कि ठीक है, काउंसलिंग भी चलेगी और सारी चीज़ें चलेगी, एडमिशन भी, बट अगर कुछ निकलता है तो we have all the powers.
Supreme court में एन टी ए ने कहा कि ग्रेस मार्क्स पाने वाले पंद्रह सौ तिरसठ छात्रों के पास अब दोबारा परीक्षा का ऑप्शन होगा। हालांकि इसको लेकर छात्रों ने मांग की है कि पूरी परीक्षा दोबारा होनी चाहिए।
एन टी ए को भंग किया जाए, रीनीट अगर हो रही है तो सभी छात्रों को फिर से मौका दिया जाए और ये सुनिश्चित किया जाए आगे इस तरह की चीज़ें नहीं होगी। प्लीज़ छात्रों को ये तारीख पे तारीख के खेल में ना उलझाया जाए।
उधर दावा किया जा रहा है कि neet का पेपर लीक हुआ था। इसको लेकर कई जगह एफ I R भी दर्ज की गई थी।
सब जगह से सामने आ रहा है, मतलब बिहार में पटना पुलिस ने भी ये एफ I R भी रजिस्टर की है, वहाँ पे पेपर भी मैच हुए हैं, एफ I R में साफ साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पे पेपर लीक हुआ था। तो फिर एन टी ए इस पर भी कोई क्वेश्चन मार्क, मतलब ये बड़ा, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है एन टी ए के लिए।
पेपर लीक की बात को केंद्रीय शिक्षा मंत्री dharmendra pradhan ने नकार दिया है। उनका कहना है कि परीक्षा पूरी पारदर्शिता के साथ आयोजित की गई थी।
भारत सरकार और उसकी इंस्ट्रूमेंट एन टी ए कमिटेड है बच्चों को ट्रांसपेरेंट तरीका से अपनी संतुष्टि से न्याय देने के लिए। इस बार चौबीस लाख बच्चे सक्सेसफुली एग्जामिनेशन भी दिए हैं।
पेपर लीक का मामला आया है सर।
कोई पेपर लीक नहीं है, कोई कोई पेपर लीक नहीं है।
सर बिहार में अरेस्ट हुआ है, दिल्ली में भी अरेस्ट हुआ है सर। सर दिल्ली में भी अरेस्ट हुआ है सर।
मैं आपको विनम्रता से कहूं, पेपर लीक की कोई घटना की कोई पुख्ता प्रमाण नहीं है। ऐसा कुछ कोर्ट के सामने आएगा निश्चित रूप कोई अर्जी, अरे भाई किसी ने अर्जी डाला है, कोई प्रमाण है क्या?
सर कोर्ट में हुआ है, अर्जी डाली गई है पेपर लीक की अर्जी। हाँ।
जिन पंद्रह सौ तिरसठ के ग्रेस मार्क्स पर पूरा विवाद शुरू हुआ था, अब उन बच्चों को ग्रेस मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। इसकी जगह उनकी दोबारा परीक्षा होगी। अब neet मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आठ जुलाई को सुनवाई होगी।
Bureau report, news eighteen.
और छात्रों के प्रदर्शन के साथ साथ NEET पर सियासत भी लगातार जारी है। किसने क्या कहा सुनिए।
मैं आपको विनम्रता से कहूं, पेपर लीक की कोई घटना की कोई पुख्ता प्रमाण नहीं है। ऐसा कुछ कोर्ट के सामने आएगा निश्चित रूप
सर, कोर्ट में हुआ है।
ये चौबीस लाख बच्चों के जिंदगी का, खास तौर से जो गरीब बच्चे हैं या नौकरी पेशा माँ बाप के बेटा बेटी हैं या छोटी सी दुकान या व्यवसाय करने वाले लोगों के बेटा बेटी हैं या फिर एस सी बी सी समाज के हमारे नौजवान युवा और युवतियां हैं, इनके भविष्य के साथ एक षड्यंत्र के तहत खिलवाड़ किया जा रहा है।
इधर राहुल गांधी को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। सूत्रों के मुताबिक यूपी की रायबरेली और केरल की वायनाड लोकसभा सीट से जीत दर्ज करने वाले राहुल गांधी अपने पास रायबरेली सीट ही रखेंगे, वो केरल की वायनाड सीट छोड़ देंगे। दूसरी अटकल ये लगाई जा रही है, कयास ये लगाए जा रहे हैं कि प्रियंका गांधी वायनाड से चुनाव लड़ सकती हैं, लेकिन अब तक वो वायनाड जाने के लिए इच्छुक नहीं है।
I have a dilemma in front of me. The question is, will I be Member of Parliament of Wayanad or will I be Member of Parliament of Raebareli?
Lok Sabha चुनाव की सबसे चर्चित दो सीट जहां से राहुल गांधी चुनाव लड़े और दोनों सीट पर राहुल गांधी की जबरदस्त जीत हुई। अब सबसे बड़ा सवाल है, राहुल गांधी इन दोनों सीटों में से किसे चुनते हैं? क्या राहुल गांधी रायबरेली की खातिर वायनाड से दूरी बना लेंगे या फिर वायनाड के लिए गांधी परिवार की सीट से इस्तीफा दे देंगे? फिलहाल इस सवाल का जवाब राहुल गांधी के पास भी नहीं है, क्योंकि पहले रायबरेली की जनता का आभार जताने के लिए उनका रायबरेली जाना और फिर एक दिन बाद वायनाड की जनता के सामने अपनी बात रखना, जिसमें उन्होंने कहा वो कंफ्यूज हैं।
I have a dilemma in front of me. The question is, will I be Member of Parliament of Wayanad or will I be Member of Parliament of Raebareli? I have a dilemma in front of me. The question is, will I be Member of Parliament of Wayanad or will I be Member of Parliament of Raebareli?
हालांकि सूत्रों से जो सबसे बड़ी खबर है वो ये कि यूपी की रायबरेली और केरल की वायनाड लोकसभा सीट से जीत दर्ज करने वाले राहुल गांधी अपने पास रायबरेली सीट ही रखेंगे, वो केरल की वायनाड सीट छोड़ देंगे। वहीं अटकलें लगाई जा रही थी कि प्रियंका गांधी वायनाड सीट से उपचुनाव लड़ सकती हैं, लेकिन अब तक वो वायनाड जाने के लिए इच्छुक नहीं है।
सूत्रों का दावा है और संकेतों से साफ है कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी केरल की वायनाड लोकसभा सीट से इस्तीफा दे सकते हैं, जबकि यूपी की रायबरेली सीट से वो अपनी सांसदी बरकरार रखेंगे। इसके पीछे का तर्क यह है कि यूपी से गांधी परिवार का लंबा सियासी रिश्ता रहा है। यूपी की रायबरेली सीट से राहुल गांधी से पहले सोनिया गांधी, सोनिया गांधी से पहले इंदिरा गांधी और इंदिरा गांधी से पहले फिरोज गांधी सांसद रहे हैं।
लेकिन अगर रायबरेली और वायनाड की बात करें तो दोनों सीट गांधी परिवार के लिए जरूरी है। वायनाड सीट कांग्रेस का गढ़ है। दो हज़ार उन्नीस में वायनाड से जीतकर राहुल गांधी सांसद बने थे, तो रायबरेली में गांधी परिवार का दबदबा है। यहां लगातार गांधी परिवार के सदस्य की जीत होती रही है। दो हज़ार चौबीस में भी वायनाड की जनता ने राहुल का साथ दिया, तो वहीं रायबरेली में भी आखिरी वक्त में नामांकन के बावजूद जीत मिली। वायनाड में राहुल गांधी ने अपने प्रतिद्वंदी को करीब तीन लाख चौसठ हजार वोटों से हराया, तो रायबरेली में राहुल ने अपने प्रतिद्वंदी को तीन लाख नब्बे हजार वोटों से हराया।
ये फैसला तो खुद राहुल जी को करना है, दोनों जगह से वो जीते हैं, कौन सी सीट वो रखेंगे, कौन सी सीट छोड़ेंगे। लेकिन ये बात उन्होंने बिल्कुल कहा कि दोनों जगह की जनता उनको जिस तरह से उनको इतना प्यार मिला, वहाँ से समर्थन मिला, तो उनके लिए बहुत कठिन फैसला होगा कि किस क्षेत्र को हम छोड़ें।
सर, लेकिन ये भी चर्चा है कि राहुल जी रायबरेली रहेंगे और प्रियंका गांधी को वायनाड से लड़ा सकते हैं।
अब ये तो कहा ना कि ये तो उनको फैसला करना।
यानी राहुल गांधी का साथ वायनाड की जनता ने दो दो बार दिया, बावजूद इसके वो वायनाड सीट छोड़ने की जुगत में है। ऐसा इसलिए क्योंकि राहुल गांधी अपने परिवार की परंपरागत सीट नहीं छोड़ना चाहते। Bureau report, news eighteen.
इधर जम्मू में आतंकी हमले पर पीएम मोदी की एन एस ए के साथ बैठक हुई है। इसमें पीएम मोदी ने आतंकियों से पूरी क्षमता से निपटने के निर्देश उन्हें दिए हैं। पीएम मोदी को जम्मू कश्मीर में चल रहे काउंटर टेरर ऑपरेशन की पूरी जानकारी दी गई है। इस बीच खबर यह है कि अगले चालीस घंटों में जम्मू में हमले का इनपुट मिला है। सूत्रों के मुताबिक जम्मू के कई कैंप, चेकपोस्ट पर हमले हो सकते हैं।
चार दिन में चार हमले। जम्मू में लगातार हो रहे आतंकी हमलों से लोगों का खून खौल उठा है। हर तरफ अब आतंक के दहन की आवाज गूंज रही है।
बीते चार दिनों में जम्मू कश्मीर में अलग अलग जगहों पर आतंकी हमले हुए। सुरक्षा बल एक एक कर आतंकियों को ढूंढकर उन्हें कब्र में दफन कर रही है, लेकिन जम्मू के जंगलों में छिपे आतंकियों के मंसूबे इन्हीं हमलों तक नहीं रुके हैं। वो किसी बड़े मकसद से पाकिस्तान की तरफ से दाखिल हुए हैं। इस बीच ग्यारह जून की रात चेकपोस्ट पर हमला करने वाले चार संदिग्ध आतंकियों के स्केच जारी किए गए हैं। आशंका जताई जा रही है कि ये आतंकी भद्रवाह, थाथरी, गंदोह के ऊपरी इलाकों में हो सकते हैं, जिनकी तलाश में पूरे डोडा में सेना सर्च ऑपरेशन चला रही है। जम्मू कश्मीर में आतंक के ताबूत में आखिरी कील का पूरा प्रबंध हो चुका है और ये देखकर पाकिस्तान बौखलाया हुआ है। जिस तरह से आतंक का जहर खत्म होने लगा, इसलिए पाकिस्तान ने आतंकियों को नया टारगेट दे दिया। जैश, लश्कर और अल-बद्र ने भारतीय नाम के साथ छोटे संगठन खड़े किए, जो एल you three के नाम से काम कर रहे हैं। Kashmir freedom fighter, Kashmir tigers जैसे आतंकी संगठन ध्यान भटकाने के लिए अलग अलग नामों से हमले कर रहे हैं, लेकिन ये जैश, लश्कर और अल-बद्र की ही साजिश है।
वो तो मरेंगे, उनका कोई आगे पीछे नहीं है। उनके बाल बच्चों को छोड़ के वो है भी कि नहीं हमें पता नहीं है। जेलों से उठा के ला रहे हैं, किसको ला रहे हैं। यहाँ के लोग जो उनको सपोर्ट करने के लिए बीच बीच में कोशिश कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा पछताएंगे, क्योंकि उनके घर वाले, उनका स्टेक यहाँ पे, उनकी ज़मीन है, उनकी जायदाद है, उनकी नौकरी है, उनकी बगीचे हैं। तो वो इसमें देश के विरुद्ध अगर कोई इस तरीके से काम करेगा बहुत ज़्यादा नुकसान उठाएगा।
सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी I S I का फाल्कन प्लान जम्मू कश्मीर को दहलाने की बहुत बड़ी साजिश है। लश्कर ए तैयबा और जैश ए मोहम्मद के पचास आतंकियों को मिलाकर एक ग्रुप तैयार किया गया है। इन्हें जंगल वॉरफेयर के लिए पूरी तरह से ट्रेन किया गया है। स्नाइपर हमला, हमले के बाद जंगल में छिपना और घात लगाकर हमला करने के लिए इन्हें ट्रेनिंग दी गई है।
मौसम जब सारे पासेस की बर्फ पिघल जाती है तो ऐसे समय में इन्फिल्ट्रेशन और तमाम तरीके के जो उनके सपोर्ट हैं, एमनीशन और जो एक्सप्लोसिव है, उसको आसानी से इन्फिल्ट्रेट किया जा सकता है। तो सारे पासेस खुले हुए हैं और पाकिस्तान में जो ट्रेनिंग कैंप में जो आतंकवादी ट्रेन हो रहे हैं, इस समय वो मौके की तलाश में रहते हैं, इन्फिल्ट्रेट करके हिंदुस्तान के इलाके में घुस के आतंकवादी घटनाओं को अंजाम दे। एक तो ये वजह हो सकती है। दूसरी वजह है जे एंड के में एक इलेक्शन ड्यू है, उस इलेक्शन को कैसे जोपर्डाइज करना है, कैसे उसमें बाधा पहुंचानी, उसके लिए इस तरीके की आतंकवादी घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा।
यही नहीं, खबर यह भी है कि यह फाल्कन पचास ग्रुप अब जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव को अपना निशाना बना सकता है। इन आतंकियों को जम्मू में रह रहे अंडरग्राउंड वर्कर मदद कर रहे हैं और उन्होंने इन्हें आसरा भी दिया है। लेकिन अब जब I S I के फाल्कन पचास ग्रुप के सारे इनपुट सुरक्षा एजेंसियों को मिल चुके हैं, तब इनके अंत का खाका भी तैयार हो चुका है। सुरक्षा बल और सेना भी तैयार है इन आतंकियों के सीने में बारूद भरने के लिए।
लोकसभा चुनाव में सबसे चर्चित मुद्दों में से एक अग्निवीर योजना पर बहुत जल्द बड़ी खबर आने वाली है, क्योंकि यही वो मुद्दा है जिस पर चुनावी घमासान के बाद चुनावी परिणाम पर काफी असर दिखा। दावा यह किया जा रहा है कि अग्निवीर योजना में बड़े बदलाव की तैयारी हो रही है। मोदी सरकार इस योजना का रिव्यू कर सकती है।
इंडिया की सरकार आएगी, अग्निवीर योजना को उठाकर हम कूड़ेदान में फेंक देंगे।
और मैं समझता हूं कि इलेक्शन का प्रभाव भी पड़ा है अग्निवीर पे, खास तौर में उत्तर प्रदेश और बाकी जगह में।
अग्निवीर जो चौबीस के चुनावी पथ पर सबसे ज्वलंत मुद्दा रहा, अग्निवीर जिसे विपक्ष के बड़े बड़े नेताओं ने चुनावी मंच पर उठाया, अब उस अग्निवीर योजना में बदलाव की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है, क्योंकि इस मुद्दे का असर सियासी घमासान से लेकर चुनावी परिणाम तक में देखने को मिला।
इस बार हमारी पूरी कोशिश होगी, ऑपोजिशन में बैठे हैं मगर अग्निवीर को ऑपोजिशन में रद्द करने की कोशिश करें।
अग्निपथ स्कीम को लागू हुए डेढ़ साल का वक्त हो चुका है और इन डेढ़ साल में इस स्कीम को रिव्यू किया जा रहा है। अब सूत्रों से खबर है कि डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स ने तीनों सेना से इस पर रिपोर्ट मांगी है, यानी अग्निवीर योजना में कुछ बदलाव हो सकते हैं। अग्निवीर जवानों का कार्यकाल बढ़ सकता है। अभी अग्निवीर जवानों का कार्यकाल चार साल है। पच्चीस फीसदी रिटेंशन की स्कीम में बदलाव हो सकता है। सेना इस बात पर चर्चा कर रही है कि अग्निवीरों के लिए ट्रेनिंग पीरियड को आम सैनिकों के लिए निर्धारित ट्रेनिंग की तरह ही किया जाए, जबकि उनके सर्विस टाइम को बढ़ाकर चार के बजाय सात वर्ष किया जाए, जिससे उन्हें ग्रेच्युटी और पूर्व सैनिक होने का दर्जा दिया जा सके। यानी जो मुद्दा चुनाव के वक्त उठा, अब उस पर मंथन शुरू हो चुका है।
अग्निवीर से जुड़े मामले पर आने वाले दिनों में केंद्र सरकार के द्वारा कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। और जिस तरह से बड़े फैसलों की अगर बात करें तो जिस तरह से उनके जो सेवा काल की जो अवधि पहले से तय थी चार साल, चार साल की अवधि को बढ़ा करके सात से आठ साल किया जा सकता है।
राहुल ही नहीं, सपा प्रमुख अखिलेश यादव भी इस योजना के विरोध में रहे हैं। अखिलेश के मुताबिक ये योजना अस्वीकार्य है। अग्निवीर योजना को युवा कभी स्वीकार नहीं कर सकते।
देश की सुरक्षा के लिए अगर सिर्फ चार साल की नौकरी देंगे और उसमें भी आपको कोई सुविधा नहीं मिलेगी और देश के लिए मरने पर सैनिक को सम्मान नहीं मिलेगा, इन चार वर्षों के भीतर कोई भी इस नौकरी को स्वीकार नहीं करेगा।
और गरीबों की मदद करने की पॉलिटिक्स हो, राजनीति हो, अग्निवीर। अब भैया मैं आपको बता रहा हूं, अब हमारे पास पार्लियामेंट हाउस में सेना बैठी हुई है, सेना बैठी हुई है। इस बार हमारी पूरी कोशिश होगी, ऑपोजिशन में बैठे हैं मगर अग्निवीर को ऑपोजिशन में रद्द करने की कोशिश करेंगे।
मैं मैं समझता हूं अग्निवीर व्यवस्था तुरंत खत्म होनी चाहिए। सरकार को स्वीकार करना चाहिए कि उनकी गलती है कि उन्हें अग्निवीर जैसी व्यवस्था नहीं लानी चाहिए। और न केवल अग्निवीर व्यवस्था खत्म होनी चाहिए, बल्कि बहुत से नौजवान जिनको रोजगार नहीं मिल पाया, फौज में जाना चाहते थे, उन्हें उम्र की छूट भी देनी चाहिए।
दरअसल अग्निवीर योजना पेंशन बिल को कम करने और सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई थी। हालांकि नए भर्ती किए गए सैनिकों के बीच ट्रेनिंग और विशेषज्ञता की कमी को लेकर चिंताएं जताई गई। ये योजना साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल की आयु वर्ग के युवाओं के लिए है, जिसमें चार साल की अवधि के लिए भर्ती करने का प्रावधान है। वहीं पच्चीस प्रतिशत अग्निवीर को पंद्रह साल तक बनाए रखने का प्रावधान है। योजना के मुताबिक पचहत्तर प्रतिशत अग्निवीर जो चार साल में रिटायर होंगे, उन्हें बारह लाख रुपए एक मुश्त दिया जाएगा। अब खबरें हैं कि सशस्त्र बल सैन्य भर्ती के लिए अग्निपथ योजना में संभावित बदलावों पर चर्चा कर रहे हैं। इसमें बदलावों के लिए मुख्य पहलू पच्चीस प्रतिशत रिटेन करना और ट्रेनिंग पीरियड वाले मुद्दे हैं, जिनको लेकर अंदर खाने चर्चा शुरू हो गई है। Bureau report, news eighteen.
Madhya Pradesh को बड़ी सौगात मिली है, प्रदेश को नई उड़ान मिली है। सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने आज पी एम श्री पर्यटन वायु सेवा का शुभारंभ किया। क्या है ये सेवा, आइए।
एम पी ने एक ऊंची उड़ान भरी है। सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने आज पी एम श्री पर्यटन वायु सेवा का शुभारंभ किया और इसी के साथ ही विकास की एक और गाथा लिखी है। प्रदेश के आठ शहर भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, रीवा, खजुराहो और सिंगरौली अब हवाई सेवा के जरिए एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे। एम पी के लिए ये एक बड़ी उपलब्धि है। हवाई सेवा शुरू हो जाने से लोग घंटों की यात्रा मिनटों में तय कर पाएंगे। दुनिया भर से पर्यटक एम पी आते हैं। ये वायु सेवा उनकी यात्रा को सुगम बनाएगा।
Modi ji के नाम पर समर्पित ये सेवा जितना अच्छा इसका हो सकता है, अब इसके आधार पर मुझे पूरा भरोसा है उद्योग, व्यापार, हेल्थ सभी सेक्टर में इसका लाभ मिलेगा। खास करके संस्कृति के हमारे ऐसे केंद्र, जैसे अपन कभी कल्पना करेंगे दो दिन बाद जब हम दो ज्योतिर्लिंग को जोड़ने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो ओंकारेश्वर और महाकालेश्वर कम समय में इंदौर से या भोपाल से, जिसके पास समय की कमी आज के सबसे बड़ी संकट समय का ही है, ऐसे में कम समय में वो दर्शन करके निकल के जाए।
प्रदेश के शहरों को जोड़ने के लिए हवाई सेवा की ही शुरुआत नहीं की गई है। एम पी में एयर एम्बुलेंस भी शुरू किया गया है। सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि एयर एम्बुलेंस डॉक्टर की टीम के साथ तैयार है। एयर एम्बुलेंस के जरिए कलेक्टर से संपर्क कर किसी की भी जान बचाई जा सकती है। श्री पर्यटन वायु सेवा के शुभारंभ के मौके पर सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि रिजर्व फॉरेस्ट और अन्य स्थानों को भी हवाई सेवा से जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि खजुराहो में पायलट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी खुला है।
और आगे जाकर के ऐसे हमारे धार्मिक स्थल और ओरछा, सलकनपुर, कटनी या जो और अपने स्थान है, जिन स्थानों को भी जोड़ेंगे। हमारी सब एयर एम्बुलेंस तैयार है डॉक्टर के साथ, कभी भी कोई आवश्यकता पड़े तो तुरंत आप केवल कलेक्टर के माध्यम से कॉल करोगे, स्टेट से कम्युनिकेशन होगा, डॉक्टर और कलेक्टर के आधार पर किसी की भी जान बचाना। तो हमारी एयर एम्बुलेंस ने अभी चुनाव में भी चारों चरण में ड्यूटी निभाई है।
इटली और इंग्लैंड से भी बड़े मध्य प्रदेश में हवाई सेवा की शुरुआत एक बड़ी सौगात है। इससे पर्यटन को तो लाभ होगा ही, साथ ही उद्योग व्यापार को भी बढ़ावा मिलेगा। यात्रा तो सुगम होगी ही, साथ ही प्रदेश के विकास को भी गति मिलेगी। Bureau report, news eighteen.
अभिनेता सलमान खान के घर हुई फायरिंग के मामले में सलमान खान और उनके भाई अरबाज खान के बयान दर्ज किए गए हैं। मुंबई पुलिस ने सलमान खान का बयान कुल नौ पन्नों में और अरबाज खान का बयान चार पन्नों में दर्ज किया है।
कहानी अभी खत्म नहीं हुई है। सलमान खान के घर पर हुई फायरिंग मामले में अभी भी मुंबई क्राइम ब्रांच की जांच जारी है और इसी जांच के तहत मुंबई पुलिस ने सलमान खान और उनके भाई अरबाज खान के बयान दर्ज किए। मुंबई पुलिस के सवाल, सलमान खान के जवाब। सलमान और अरबाज से पूछे एक सौ पचास सवाल। फायरिंग से कुछ घंटे पहले हो रही थी पार्टी।
उस दिन जब फायरिंग हुई उससे कुछ घंटे पहले ही सलमान खान के घर पर पार्टी चल रही थी और जब फायरिंग हुई सलमान खान अपने उसी घर में सोए हुए थे। इतना ही नहीं, फायरिंग होते ही सलमान खान की नींद टूट गई। चार जून को मुंबई पुलिस ने चार घंटे तक सलमान खान से और दो घंटे तक अरबाज खान से कुल एक सौ पचास सवाल किए और उन सवालों के जवाब में जो बयानात सामने आए वो चौंकाने वाले हैं और सलमान के हर एक चाहने वाले को डरा देने वाले हैं, क्योंकि जब फायरिंग हुई उस वक्त सलमान खान अपने घर में ही मौजूद थे और आगे की जो जानकारी सलमान खान ने मुंबई पुलिस को दी वो सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। फायरिंग वाले दिन चौदह अप्रैल को अपने घर में मौजूद थे सलमान खान। फायरिंग से कुछ देर पहले सलमान खान के घर में पार्टी चल रही थी। फायरिंग की आवाज सुनकर अचानक सलमान खान की नींद टूटी। सलमान तुरंत अपनी बालकनी पहुंचे और गोलियों के निशान देखे। सलमान खान ने उस वक्त गेट पर सुरक्षा कर्मी की ओर भी देखा। फायरिंग के वक्त सलमान का परिवार भी गैलेक्सी अपार्टमेंट में था। सलमान के मुताबिक फायरिंग से पहले उन्हें कोई धमकी नहीं मिली थी। सलमान ने बताया कि उन्हें लॉरेंस बिश्नोई गैंग से वसूली की कोई कॉल नहीं मिली। सलमान ने मुंबई पुलिस से कहा कि उनकी जान को खतरा है। मुंबई क्राइम ब्रांच ने सलमान खान के भाई अरबाज खान का बयान इस मामले में एक गवाह के तौर पर दर्ज किया है। अरबाज खान से फायरिंग वाली घटना के साथ साथ पिछले दिनों धमकी भरा लेटर मिलने पर भी सवाल पूछे गए। चार जून को बारह बजे सलमान खान के घर पर उनका बयान दर्ज किया गया। क्राइम ब्रांच के चार अफसरों ने दोपहर बारह बजे से शाम छह बजे तक सलमान और अरबाज से सवाल किए।
और खबर असरदार में फिलहाल इतना ही।